तो आगे देखिए कुल्लू की तरफ कितना जादा अंदेरा है अभी तो हेलो एभरिबरन तो कल रात को जो है हम पोँंच चुके थे चंडिगड़ तो चंडिगड इचुणigs में जो है अभी हमने रात को स्टेक जिया तो अभी सुबा के बज रहे हैं 21.30 तो अभी हम यहाँ से निकल रहे हैं इमाचल के लिए तो मामा जो है भी जैक कर रहे है गाड़ी में कूलेंट और इंजन आइल साथ में हम जो है चैक कर रहे हैं गाड़ी की हवा भी तो चलिए अब आपको दिखाएंगे कि हम चाहिए अब भी जो है हम सब गाड़ी में बैठ चुके हैं यह देखिए यह भी बैठ चुके है और शिवा देखिए यहां पर लेटा हुआ है तो अभी मामा बताएंगे हम कहां से जा रहे हैं जैसे कि हमने बताया हम लोग रुके रहे चंडीगड के आउटर पे तो आप बुलू जा पुलुट जाने के लिए हमको चंडीगड के तुम जाना पड़ता है लेकिन हम लोग सिंटी ट्रैफिक को अबूइद करने के लिए हमने कह कि है कि चंडीगड के बहार से रस्ता लिया यह जाइब लिए गाउं का रास्ता है और चंडीड़ भी है यहां पे ज्यादा ट्रै सब्सक्राइब नियुक्त निकलते हैं यहां से आगे के लिए तो हिमाचल का बॉटर जो है यहां से लगबक 15 किलोमेटर दूर है टो मिलते हैं आग से जैसे ही माचल का बॉटर लगता है वैसे है आपको दिखाएंगे तो यह लोग भी ही माचल के लिए जारे है ना-जारे हैं कि तो ज्याधा तर जो एbir मानिकन इंग से तो माँ मा बताएंगे आपको ज्यादा इसके बारे में यह लोग कहां जाते हैं बेस तुनानक देब जी ने क्या किया था कि गरणपाली में चावल बनाए ते और सिख लोग क्या करते हैं कि वहां पे उस जगह पे काफी भारी मातरा में गों में जाते हैं तो जो थोड़े से अमीर लोग रहते हैं वो तो अपनी गाड़ी बगरा करके जाते हैं लेकिन गरीब ल प्रकों में ट्रेक्टर में पूरी तरह से भरके यहां से मनिकन तक जाते हैं जो कि कम से कम 200 किलो मेटर हैं तो काफी जादा जाम लग चुका है यहां पे और मनाली जो है यहां से लग लग 237 किलो मेटर दूर है तो अभी हम हिमाचल में रुक चुके हैं देशी ढ़ाबा में तो यहां पर एक बार मैं पहले भी आया था तो यहां का जो खाना है बहुत ही जादा टेस्टी और बहुत ही जादा फ्रेश रहता है यहां का खाना तो यहां पर एक बार क्या हुआ था कि सामने वाले तरफ वो देखिए उस तरफ में एक बार हमारी गाड़ी खराब हुई थी तो हम ने वहां पर अपना गाड़ी को ठीक करवाया था तो इसके लिए जो है हम आज भी यहीं पर यहाए खाना काने क्यूंकि यह जो है एकदम फ मैं यहां पर आया था सनी भाई के बास पर देश सी ढबा करके जो है इनका रेस्टोरेंट है यहां बे तो इन्हों ने यहां पर मुझे बहुत ही अच्छा खाना सर्ब किया भी तो कुछ कहना चाहेंगे सनी भाई आप कैसे बनाते हैं इतना अच्छा खाना प्यार मिला होता है और थोड़ा आप लोगों का जैसे विश्वास है हमारे पर भाई हमारे पास आने हैं सेकिंड टाइम कि पीछे साने डाबने छोड़े हैं जी तो इन्हें बहुत बहुत बहु तो सनी भाई यह कौन सी जगा है आपे यह बहुत मस्यवाल केटपुल सायब जब आप पहुंचेंगे वहां से आठ नौ किलमेटर उपर आई तो आप कोई हमारे सब्सक्राइबर अगर यहां पर आना चाहेंगे तो कैसे कॉंटेक्ट करेंगे आपसे जी हमारा नीचे भी लगे हो है आपको वहां से हमारा कॉंटेक्ट नंबर मिल जाएगा तो कॉंटेक्ट नंबर आप पता सकते हैं नाइन जिरो ओके 412-53-441 यह मेरा सनी नाम से होगा तेंक यू मिले थे सनी भाई से जो की यहां देशी ढावे को ओनर है तो काफी अच्छा लगा उनसे मिलके तो अब निकल रहे हैं हम हमाचल के लिए आगे तो चले चलते हैं तो है हमाचल की चड़ाई एक तम शुरू हो चुकी है तो एंटर कर चुके हैं हम हमाचल में तो देखो अब लोग ना हम हम हमाचल में एंटर कबके हो रखे हैं लेकिन असली चीज है आप ये व्यू देखो कि तना बढ़ी है ठीक है लॉजिकली क्या है हम लोग बच्पन से इस तरह की चीज हमरे ये पाइन ट्रीज आप देख रहे हो बच्पन से हमारे लिए साइट लेकिन क्योंकि अभी जॉब के लिए बाहर निकल गए तो ऐसे ट्री तो अभी देखने को मिलते हैं लेकिन बहुत ही मिलना ऐसे खुश हो जाता अंदर बुस्ते कि यार घर आ गया तो अभी तो वैसे पुल्लू यहां से बहुत दूरे जब कुल्लू पॉंचेंगे आप त अभी तगडी चीजे देखने को मिलेगी यह तो जब शुरूब आता है अभी हमारी जब अच्छा तो देखो ग्यूंचेंगे अगर अगर मचला में तो क्यों आप एटना कम पेट्रोल बरादा महारास्टरा में और यहां अपने हों स्टेट में बरा है एक सो चार तो क्यो हुआ है यहां पेटना कम पेट्रोल करें अपर देखिये शीवा जो है सोया हुआ है एकदम राजा की जैसे खराटे भी लगा रहा देखिये तो आगे जैके कुल्लू की तरफ जो है काफी जाता मौसम खराब गए जैसे जो कि अभी आपको दिखाएंगे यहां पर एक सलापड़क के जगा है जहां पर कि बड़ा हाइड्र एलेक्टरिक प्रॉज्ट्रिक प्रॉजेक्ट है यह बहुत ही पराना यहां कि सत्लूज रीवर जो है उसमें ब्यास रीवर का पानी जो मिक्स किया जाएगा वह आपको थोड़े दिर में दिखाएंगे तो यह हैं पावर हाउस यह है सत्लूज नदी को है कि अभी जो है हम पहुंच चुके हैं सοदर नगर में और यहां से पुलू जो है वहएं लग पर 30 कीलोमेटर दूर तो अभी जो है यहां प काफी जादा बारिश भी हो रही है सुन्दर नगर में तो आपको दिखाता हूं dai तो यह देखिए बारिश के जो है चीटे हलके हलके के लिए गाड़ी के उपर तो आगे देखिए कुल्लू की तरफ कितना जादा अंदेरा है अभी और मौसम जो है बहुत ही जादा खराब हो चुका है और टेंप्रेचर भी जो है यहां पर लगवक एक किस चल रहा है कि बाहर कुष्णा मंकीज है और यहां पर ट्राफिक जाम हुआ है तो हम यह बिस्कीर जिन मंकी को देंगे तो यह देखना कितने अच्छे तरीके से उठाते और खाते है तो चली ट्राय करते हैं तो मंडी में भी जो है काफी जाम लग चुका है यहां पर शायद जो है पहाड की कटिंग हो रही है क्योंकि यहां से जो है फोर लेंड मन रही अभी तो सामने की तरफ जो है भी काम चल रहा है तो मैंने यहां पर किसी लोकल बंदे से पूछा भी तो उनका कहना यांगे जो है लैंड स्लाइड हुआ है तो चलिए दिखाते हैं आपको अगर हमें रास्ते में दिखता है तो अब जो है वह रास्ता क्लियर करके आ चुकी है शायद यहां पर गुवा था लैंड यहां पर चाय नाश्ता करने यहां पर बहुत ही कम है टाइमपरेचर 15 डिगरी से से तेमपरेचर जो की बहुत ही कूलिंग है और हमको बहुत हंडी सी लग तो हमने सुचा थोड़ी चाय पी लेते हैं और थोड़ी सी फ्रेशनेस आ जाएगी अभी भी आगे जो है हमारा ज गंटे और लगेंगे हमको तो बने रही है व्लॉग में तो अब ही जो है हम पहुंच चुके है उंतर तो यह है जेजे रिजॉट और साथ में है इसके संध्या पैलेस तो यहां से लगबग 9 किलोमेटर के बाद जो है कुलू लगता है मैं घर में पहुंच चुका हूं और मैंने डिनर भी कर लिया है तो अभी जो है रात के बज रहे हैं तो आज के वीडियो को जो है मैं यहीं पर ही एंड करता हूं आप मिलूंगा आप से नेक्स्ट व्लॉग में आज लिए बस इतना ही धन्यावाद